तो दोस्तों psp portal पर सेशन 2022-23 के एडमिशन को लेके इस बार एक बड़ा परिवर्तन किया गया है और बड़ा परिवर्तन एसआर को लेके किया गया है। अगर आप पोर्टल पर एसआर को लेके किसी प्रकार की गलती कर देते हो तो बाद में आपको पछताना पड़ सकता है। यहां तक कि एसआर की गलती की वजह से आप पोर्टल पर नए एडमिशन है वो नए सेशन में भी नहीं कर सकते। जी हां दोस्तों, psp portal पर क्या नया अपडेट आया है उसके बारे में डिटेल के साथ पूरी जानकारी बताऊंगा, मेरे साथ वो आप बने रहे। नमस्कार साथियों, मैं हूं आपका अपना साथी RAJ GURU JI और आप देख रहे हैं Raj school help YouTube channel. तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जैसे कि आप सभी को पता है कि psp portal पर सेशन 2022-23 के लिए नए एडमिशन की डाटा एंट्री वो शुरू हो गई है और काफी सारे ऐसे हमारे स्कूल साथी हैं वो अपने नए एडमिशन के स्टूडेंट की डाटा एंट्री वो psp portal पर कर भी रहे हैं, लेकिन जल्दबाजी में वो एसआर में गलती कर रहे हैं और जिसकी वजह से आगे वो अपने स्टूडेंट का फाइनल एडमिशन नहीं कर पा रहे हैं। समस्या क्या है वो अब आप समझ लीजिएगा। आगे मैं आपको पीसी के स्क्रीन पर ले जाकर जो नया अपडेट आया है उसकी प्रोसेस भी दिखाऊंगा, थोड़ा सा वेट कर लीजिएगा, लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं उसको आपको समझना है। दोस्तों आपको पता है कि अब तक यानी लास्ट सेशन तक psp portal पर जब भी अपन स्टूडेंट का एडमिशन करते थे तो स्टूडेंट की जो भी इंफॉर्मेशन है या जो भी डाटा एंट्री अपन मैनुअली हाथ से फीड करते थे, जैसे स्टूडेंट का नाम, पिता का नाम, एड्रेस है, एसआर है, वगैरह वगैरह। लेकिन इस बार एसआर को लेके एक बड़ा परिवर्तन किया गया। हालांकि इसके बारे में मैंने एक अपनी जो पुरानी वीडियो है इस बार सेशन 2022-23 के आरटी एडमिशन वाली, उसके अंदर मैंने जानकारी भी दी थी। शायद आपने वो वीडियो देखी होगी या नहीं देखी होगी, देखी होगी तो शायद आपने गौर नहीं किया। लेकिन जैसे जैसे हमारे साथियों के सामने समस्या आ रही है तो ये वीडियो मैं आपको अवेयर करने के लिए बना रहा हूं। देखिए इस बार क्या हुआ है, देखिए हर बार अपन जो एसआर है वो मैनुअली है हाथ से फीड करते थे, लेकिन इस बार सेशन 2022-23 से हमें स्टूडेंट के जो एसआर वो मैनुअली फीड नहीं करने पड़ेंगे। हालांकि और जो डाटा एंट्री है जैसे स्टूडेंट के नाम है, पिता का नाम है, वो तो हमें मैनुअली फीड करना पड़ेगा, लेकिन जो एसआर है वो मैनुअली फीड नहीं करना पड़ेगा। केवल एक बार किसी एक स्टूडेंट का हमें पोर्टल पर को यह बताना पड़ेगा कि इस एसआर से आपको स्टार्ट करना है। कोई भी हमने उसको एसआर बता दिया, फिर आगे जैसे जैसे हम स्टूडेंट का जो एडमिशन कंफर्म करते जाएंगे वैसे वैसे जो पोर्टल है ऑटोमेटिक सीरियल के हिसाब से आगे का जो एसआर है वो ले लेगा। अब यहाँ पे देखिए हमारे स्कूल साथियों से गलती क्या हो रही है। दोस्तों यहाँ पे आपको ध्यान रखना है। देखिए जब भी आप पोर्टल पे जाओगे तो आपसे पूछा जाएगा कि इस साल का जो नया पहला जो एसआर नंबर है वो हमें बताया गया, पोर्टल को आपको बताना है। अब देखिए लास्ट सेशन में आपका जो अंतिम जो एसआर जो आपने पोर्टल पर चढ़ाया था उससे आगे का क्रमांक आपको चढ़ाना है। गलती यहीं से शुरू होती है, कैसे समझिएगा।
मान लीजिए कि लास्ट ईयर आपने पोर्टल पर 100 नंबर का एसआर वो चढ़ा दिया, यानी 100 नंबर तक स्टूडेंट की डाटा एंट्री वो हो चुकी है। तो इस बार सेशन 2022-23 के लिए पहला जो एसआर नंबर हो गया वो 101 हो गया, न कि 100। याद रखना आपको। हालांकि देखिए क्रमांक तो हमें 100 से आगे का लेना है, सीरियल तो आगे आएगा, लेकिन पोर्टल को बताना पड़ेगा कि हमारा पहला जो एसआर है वो 101 होगा। हालांकि आपके केस के अंदर ये अलग-अलग हो सकता है, लेकिन लास्ट ईयर में जो डाटा एंट्री जिस एसआर पे खत्म होगी उससे अगला एसआर आपको यहां पे बताना है। फिर जैसे ही आपने यहाँ पे बता दिया तो ऑटोमेटिक जो पोर्टल है आगे का एसआर वो लेता रहेगा। चलिए अब मैं आपको पीसी की स्क्रीन पर ले जाकर दिखाता हूं कि किस तरह से आपको किन बातों को आपको ध्यान रखना और कैसे आपको आगे की प्रोसेस करनी है। दोस्तों मैं आ गया हूं पीसी के स्क्रीन पर। सबसे पहले आपको पीएसपी कोड से पोर्टल पे लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद इस तरह का इंटरफेस है वो आपको दिखाई देता है। अब जब भी अपन पोर्टल पे स्टूडेंट की डाटा एंट्री करते हैं या एडमिशन करते हैं तो मेनू बार में विद्यार्थी टैब में जाते हैं और यहाँ पे देखिए विद्यार्थी डाटा एंट्री सशुल्क का ऑप्शन आपको दिखाई देता है। इस पर आपको यहाँ पे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए सबसे पहले तो आपको सेशन वो दिखाई देगा और इसी के आगे ऐड न्यू का ऑप्शन है आपको यहाँ पे नजर आ जाएगा। इस पर आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद देखिए जिस हिसाब से अपन एडमिशन करते हैं पोर्टल पे वही प्रोसेस आपको यहाँ पे फॉलो करना है। कोई भी आप ऑप्शन है सेलेक्ट कर लीजिएगा, नवीन प्रवेश है या फिर दूसरी स्कूल से आया है, सरकारी स्कूल से है, उस पर आपको यहाँ पे क्लिक है वो कर लेना है। और क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे उसकी क्लास है वो आपको सिलेक्ट कर लेनी है। कोई भी क्लास है आप अपने आवश्यकता के अनुसार सेलेक्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए एक नया जो ऑप्शन, जो नया अपडेट आया है पोर्टल पर, ये आया है 2022-23 से नव प्रवेशित बालकों हेतु प्रथम एसआर नंबर दर्ज करें। इस वाले ऑप्शन पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है और जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखिए कुछ इंस्ट्रक्शन इन्होंने दिए हैं, इनको आपको फॉलो करना है। और यहाँ पे देखिए वैसे तो आपको लास्ट जो एसआर है आपको दिखाई देगा, अगर नहीं भी दिखाई देता है तो दोस्तों आपका जो फिलहाल का जो एसआर है, जिस एसआर से आप स्टार्ट करना चाहते हैं वो एसआर नंबर आपको यहाँ पे डालना है और डालने के बाद आपको यहाँ पे सुरक्षित है वो कर देना है। अब देखिए दोस्तों अगर आप एक बार इसे सुरक्षित कर देते हो या सेव कर देते हो तो उसके बाद आप इसमें चेंजमेंट है वो नहीं कर पाओगे, तो इस बात को भी आपको ध्यान रखना है। तो सबसे पहले तो आप अपने स्कूल के लास्ट ईयर का जो लास्ट एसआर नंबर है पोर्टल पे देख लीजिएगा कि आपने कौन से लास्ट एसआर की एंट्री है वो पोर्टल पर आप कर चुके हैं, क्योंकि यदि एसआर डुप्लीकेट हो जाएगा तो यहाँ पे डाटा एंट्री वो नहीं होगी। हालांकि फिलहाल मैं यहाँ पे कोई भी एसआर वो दर्ज नहीं कर रहा हूँ, मैं एक बार वापस जाए वाले ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। तो इसी तरह से आपको ये प्रोसेस है वो करनी है। अब जैसे मान लीजिए आपने यहाँ पे क्लास है वो सिलेक्ट कर ली और उसके बाद प्रोसेस का जो ऑप्शन आता है इस पर आपको यहाँ पे क्लिक करना है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे एक मैसेज और भी आ जाता है कि सत्तर दो हजार बाईस तेईस से नव प्रवेशित बालकों के कंफर्म एडमिशन पर दिया जाने वाला प्रथम शुरुआती एसआर नंबर की एंट्री आवश्यक है। तो कहने का मतलब ये है कि सबसे पहले तो आपको एसआर है यहाँ पे डालना ही पड़ेगा, उसके बाद ही आप आगे की प्रोसेस है वो कर सकते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार से तो देखिए आपको एसआर की एंट्री है वो करनी है, शायद आप समझ गए होंगे। एसआर को लेके यदि आपके और भी कोई सवाल हैं तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपकी पूरी हेल्प करने की कोशिश करूंगा, या फिर आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करके वहां पर भी मुझसे सवाल जवाब कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों एक चलते चलते एक और जानकारी आपको देना चाहूंगा। देखिए यहाँ पे जो एसआर के अंदर केवल आपको सीरियल नंबर यूज करने, मैंने बहुत सारे स्कूल साथियों के एसआर नंबर देखे और मेरे पास ऐसे केस भी आते रहते हैं कि उन्होंने अल्फाबेट के हिसाब से अपने ही लेवल पे एसआर है वो स्टार्ट कर दिए, ए से शुरू कर दिए, बी से शुरू कर दिए, जेड से कर दिए, पता नहीं किस किस से कर दिए। तो आपको ऐसा कभी भी नहीं करना है। एसआर हमेशा डिजिट में चलते हैं, एक दो तीन इस तरह से चलते हैं, अन्य किसी श्रेणी में है एसआर नहीं चलते हैं, तो ऐसा एसआर आपको आगे से नहीं देना है, इस बात को आपको ध्यान रखना है। अगर वीडियो जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो यार वीडियो को लाइक कर देना और शेयर कर देना, और चैनल पर पहली बार आए और अभी तक चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा के ऑल नोटिफिकेशन है उसे जरूर ऑन कर लेना, ताकि इसी प्रकार से नई नई वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे। मिलते हैं फ्रेंड्स अगली एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।